गणपती बापा गणेश उत्सवाचा आपना सरवाना खूब खूब सुभेच्चा यहां आने से पहले मुझे पारले में लोक मान्य सिवा संग में गणपती बापा के दर्शन का सौभागे मिला इस वर्ष लोक मान्य सेवा संग के गणपती वर्ष भी है लोक मान्य तीलग ने समाज को मजबूत करने के लिए जिस परंपरा का विस्तार किया आज उसकी गूंज देश विदेश में भी है हमारे नए गवर्णर स्री यहां आए है शुमान कोशियारी जी बहुत कम लोगों को मालूम होगा वे उत्राखंड के बहुत यशश्वी मुख्मंत्री रहे हैं और इससे भी बड़ी बात जिसका उल्लेक करने में मुझे गर्म मैसूस होता है कि जब मैं भारतिय जनरता पार्टी के संगठन का कायर करता था कभी उत्राखंड का प्रभारी हुआ करता था तो उनी के मारदर्शन में मैं काम करता था साथियों मुंबई और महराष्ट के लोगों की सादगी और उने मुझे हमेशा अभीभूत कर देता है चुनाओ प्रचार के दोरान महराष्ट में यहां के अनेक शेहरों में गया आप लोगों से समवाद किया मुंबई में तो जो रात में सभाव हुई थी उसकी चर्चा कई दिनों तक चली थी इस नह के लिए इस आथिरवाद के लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ बनते बिगरते मौसम के बीच आज भी आप अपना समय निकाल कर इतनी बड़ी तादाज में आकर के इस कारकम की शोभा बढ़ाई ये आपके मुझाज की पहचान है और आपके सपनों का संकेद भी है साथियों मैं रशिया में था तब भी मुझे मुंबे का हाल मिल रहा था मैं कल सुबह ही वहाँ से लोटा और फिर शाम को बैंगलूरू चला गया बैंगलूरू में राद भर इश्रों के अपने विज्ञानिक साथियों के साथ रहा उन्होंने जो होसला दिखाया है उसे देख करके मैं बहुत प्रभावी था अपने लक्ष के लिए कैसे दिन रात एक कर दिया जाता है कैसे विपरीत से विपरीत परिस्थिती में भी बड़ी से बड़ी चनोती में भी पूरीत तनमयता के साथ कैसे अपने लक्ष को प्राप्त किया जाता है ये इसरों के हमारे विज्ञानिकों हमारे इंजिनियोरों से हम सब सिख सकते हैं भाई और भहनों हमारे सास्त्र एक प्रकार से ज्ञान का भंडार है भरतोहरी ने कहा था प्रारभ्यते नखलू विज्ञभये न निचेह प्राप्ध्य विज्ञभीता विरमति मध्या विज्ञभी पुनह हैँ पुनरपी प्रतियंत्यमानाह प्रारप्त मुत्यमुगना न परित्य जंति याने किसी भी लक्ष को प्राप्त करने के लिए प्रियास करने वाले तीन तरह के लोग होते हैं सबसे नीचले पाइदान पर वो लोग होते हैं जो रुकावटों के दर्स से कभी काम की शुरुबाती नहीं करते हैं इसके बाद मद्यस्तर के और मद्यस्तर पर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काम तो शुरू कर देते हैं लेकिन पहली रुकावट आते ही नौ दो गैरा हो जाते हैं भाग जाते हैं इन दोनों तहर के लोगों से अलग सबसे उचे स्तर पर वो लोग पहुंचते हैं जो लगातार रुकावट के बावजूद बड़ी से बड़ी चुनोतियों के बावजूद निरंतर प्रयास करते हैं और अपने लक्ष को प्राप्त करके ही दम लेते हैं साथ्यों इसरों और उसके साथ काम करने वाले लोग ये तीसरी प्रभृत्ती वाले लोग है जब तक लक्ष प्राप्त नहीं हो जाता वो न रुकते हैं न ठकते हैं न बैठते हैं अब मिशन चंद्रयान में एक रुकावट आज हमने देखी है लेकिन इसरों के वैगानिक तब तक नहीं रुकेंगे जब तक मंजिल पर नहीं पहुँच जाते हैं चांद पर पहुँचने का सपना पूरा हो करके रहेगा और साथियों हमें ये भी याद रखना है कि चंद्रयान के साथ भेजा गया और्बिटर अभी वहीं है चंद्रमा की परिक्रमा कर रहा है ये भी एक आइतिहासिक उपलब्दी है मैंने मुंबई के लोगों की स्पिरिट के बारे में बहुत सुना है देखा है अनुभव किया है आज इसरों के लोगों के स्पिरिट देखी और समझी तो मुझे जरूरी लगा कि आपसे भी उन बातों को जड़ा शैर करो भाई और भेनों अपने संकल्पों के लिए नरंतर प्रयास गणे सोत्षव की उमंग और इसी माहोल में आज महराष्ट में हजारों करोड रुपिय की योजनाओं का स्री गनेश हो रहा है सुभारंब हो रहा है मुंबई के बात मेरा औरंगाबाद जाने का भी कारकम है वहाँ भी अनेक परियोजनाओं की शुरुवात होगी मैं विशेश कर मुंबई और उसके सबर्बन इलाकों में रहने वाले लोगों को बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ बीस हजार करोड रुपिय से ज़्यादा का काम आज यहां शुरू हो रहा है नई मेट्रो लाइन हो मेट्रो भवन हो मेट्रो स्टेशन में सुभिधाओं का विस्तार हो बांदरा कोरला कॉंपलेक्ट को इस्टरन एक्सप्रेज हाईवे से जोडने का प्रोजेक्ट हो यह सभी परियोजना है मुंबई के इंफरस्रेक्टर को नया आयाम तो देगी ही यहां के लोगों के जीवन को आसान बनाने वे भी मदद करेगी बांदरा कोरला को एक्सप्रेज हाईवे से जोडने वाला प्रोजेक्ट तो लाखों प्रोफेशनल्स के लिए बहुत बड़ी राहत लेकर के आएगा बीकेसी तो बिजनेस एक्टिविटी का बहुत बड़ा सेंटर है अब यहां आना जाना और आसान होगा कम समय में हो पाएगा और अब तो मिनिटों में मुंबई हर कोई आवाज करता है मिनिटों में मुंबई इन सारी परियोजनाओं के लिए मैं आप सभी को हर मुंबई कर को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों मुंबई वो शहर है जिसकी गती ने देश को भी गती दी है यहां के परिशमी लोग यहां के प्रफेशनल्स यहां के माताएं बहने युवा आप सभी लोग इस सहर से प्यार करते हैं गर्व से कहते हैं मी मुंबई कर बीते पांच वर्षों में आमची मुंबई के इन्फार्सेक्टर के ओ सुधारने के लिए हमने बहुत इमानदारी से प्रयास किया यहां फड़न्दीजी की सरकार ने मुंबई और महराज के एक एक प्रोजेक्ट के लिए कितनी महनत की हैं यह मैं भली भाती जानता हूँ आज इनी सब प्रयासों का ही असर है कि मुंबई में धीरे धीरे बड़लाव आने की शुरुवात हुई है और मैं इससे सबसे सकारत पक्षिये देखता है कि वर्तमान के साथ ही बविश्य की जरुरतों आने वाले दसकों की आवश्यत्ताओं के हिसाब से अभी से काम किया जा रहा है भाई और भेनों आज जब देश फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनॉमी के लक्ष की तरफ बढ़ रहा है तब हमें अपने शहरों को भी 21 सदी की दुनिया के मताबिक बनाना ही होगा मुबिलिटी हो कनेक्टिविटी हो प्रोडक्टिविटी हो सस्टेनिबिलिटी हो या फिर सेफ्टी हर लिहाज से एक बहतर व्यवस्ता हमें तयार करने है इसी सोच के साथ हमारी सरकार अगले पाँच साल में आदुनिक इंफ्रास्ट्रक्टर पर सो लाग करोड रुपिये खर्च करने जा रही है इस राची का बहुत बड़ा लाब मुंबे के साथ साथ पूरे महराश्टर के तमाम शहरों को भी होने वाला साथियों देश भर में शहरों में मोबिलिटी को ट्रांस्पोर्ट को बहतर बनाने के लिए हम एक इंटिग्रेटेड सिस्टिम पर बल दे रहे है रोड हो रेल हो, मेट्रो हो ऐसे हर माध्यम को एक दूसरे से कनेक्ट किया जा रहा है आज यहां मुंबई मेट्रोपुलिटिन रीजन उसमें बहतर पब्लिक ट्रांस्पोर्ट सिस्टम तयार करने के लिए भी एक वीजन डॉक्यमेंट रिलीज किया गया इसमें आने जाने के अलग-अलग माध्यम हो जैसे मुंबई लोकल हो, बसों का सिस्टम हो, या फिर मेट्रो इनका कैसे सही गुप्योग हो सके, इसका विस्तार से ब्योरा दिया गया खास तौर पर मुंबई मेट्रो के लिए मास्टर प्लान इसमें बनाया गया भाई और बहनो बीते पांच वर्सों से मुझे मुंबई मेट्रो के विस्तरी करन से निरंतर जूडने का मौका मिलता रहा है करीब डेड लाग करोड रुपिय की लागत से मेट्रो नेट्वर्क का विस्तार यहां किया जा रहा है अभी मुंबई में सिर्फ ग्यारा किलो मिटर का मेट्रो नेट्वर्क है लेकिन 20, 23, 24 तब तक ये बढ़कर सवा 300 किलो मिटर से अधिक हो जाएगा इसका सबसे बड़ा लाब ये होगा कि आज जितने लोग मुंबई में लोकल रेल से रोज सपर करते हैं लग उतनी ही केपेसिटी मेट्रो की भी हो जाएगी लोकल को आधुनिक बनाने के साथ ही मेट्रो के विस्तार का ये कॉमिनेशन मुंबई की बर्तमान जरूरतें पूरी करने के साथ ही आने वाले वर्षों के लिए भी तैयार करेगा साथ यों हम सिर्फ मेट्रो लाइन ही नहीं सब उच्छे ही बिसा रहे सा नहीं बलकि इन लाइनों पर जो मेट्रो दोड़ेगी उसके कोच भी भारत नहीं बन रहे थोड़ी देर पहले ही मैंने मोकप कोच को देखा है मेके नीजिया के तहद बनने वाले ये आधुनिक मेट्रो कोच मुंबे मेट्रो को सुरक्षीत और सुवीजाजरक और किफायती बनाने वाले हैं बाइवर बैनों इन्फरस्टेक्टर का जितना रिष्टा एकोनोमी से हैं इज अफ लिविंग से हैं उतना ही एमप्लोईमेंट से भी है इन्फरा पन्निवेश का मतलब है उतना ही रोजगार के नए आउसर बनना अगर मैं सिर्फ मुंबे में शुरू हुए मेट्रो के कारियों की बात करूँ तो इससे दस हजार इंजीनियर और चालीस हजार स्कील्ड और अंस्कील्ड लोगों को रोजगार के मौके मिलेंगे भाइव और बहनों इन्फरस्रक्चर का जो काम गावों में हो रहा है शहरों में हो रहा है वो स्थानी अस्तर पर जिस तरह एंप्लॉमेंट पैदा करता है छोटे छोटे वापारियों के लिए बिजनेश के मौके बनाता है उसकी बहुत चर्चा लोग करते नहीं है संभावत हा इसकी एक बज़े ये भी रही है कि आज जिस पीड और स्केल पर काम हो रहा है वो पहले कभी हुआ ही नहीं इसलिए इस और लोगों का ध्यान भी कम होना बहुत स्वाभावी कि अब जब सीचियां बदल रही है तो ये विशे भी अब चर्चा में आना शुरू होगा सोचिए क्या कोई पहले सोच भी सकता था कि बरसों से अटका हुआ नवी मुंबई एरपोर्ड का काम मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का काम मुंबई अमदाबाद बुलेट ट्रेन का काम इतने व्यापक रुप से शुरू होगा इतनी तेज गिती से आगे भड़ेगा ये सारे प्रजेक्ट मुंबई और आसपास के लोगों के रोजगार के अनेक और नए अवसर दे रहे भाई और बेनो जब मैं स्पीड और स्केल की बात करता हूँ तो मेरे पास इतने उदाण होते हैं कि उन्हें गिनाते गिनाते शायद शाम हो जाए आज यहां मेट्रो के बड़े प्रोजेक्ट शुरू हुए है तो मैं उसी का उदाण आपको देना चाहता हूँ साथ यह हमारे देश में पहली मेट्रो 30-35 साल पहले शुरू हुई थी इसके बार 2014 तक कुछ ही बड़े शहरों में मेट्रो चल पाई आज देश में 27 शहरों में मेट्रो या तो शुरू हो चुके है या निकट भविश में शुरू होने वाले आज देश भर में पौने 700 किलोमेटर मेट्रो लाइन अपरेशन चार सो किलोमेटर की मेट्रो सेवा बीते पांच वर्ष में शुरू ही है सोचिए आदा से जादा मेट्रो लाइन पिछले पांच साल में जुड़ी है और अभी साड़े 800 किलोमेटर से अधिक की मेट्रो लाइन पर काम चल रहा है भाई और भेनों करीब करीब 600 किलोमेटर की नई मेट्रो लाइनों की स्विकृति पिछले पांच साल में देजी गई है मुंबई हो पुने या नाकपुर मेट्रो लाइन के काम इसी दोलों सुदू हुए और मैं फड़न्विजी की प्रथंसा करूँगा कि इन परियोजनाओ पर बहुत तेजी से काम किया जा रहा है भावी और बहनों देश को 21 भी सदी के आधुनिक इन्फसक्तर से युक्त करना देश को तेज गती से आगे बढ़ाने के लिए बहुत आवश्यक है आज देश के इन्फसक्तर को एक हुलिस्टिक तरीके से विक्सित करने पर काम चल रहा है तुकड़ों तुकड़ों में नहीं एक भारत, स्रेश्ट भारत के नजरिये के साथ ही हम आगे बढ़ा उन नेशन, वन पावर गृट से लेकर उन नेशन, वन मोबिलिटी कार तक उन नेशन, वन टेक्स से लेकर वन नेशन, वन नेट्वर्क अप्टिकल फाइबर तक पूरे देश्ट में हमारी सरकार आधुनिक इंफल सेक्टर का दिर्मान कर रही है भाई और भेनों हम सभी का ये दाइत्व है कि हमारी बच्चे हमारी आने वाली पीडिया उस परेशानी में न रहें जिस से हम रहते आए हम बच्चों को विरासत में परेशानी न दे हर व्यक्ति के जीवन सर में होने वाला सुधार देश की स्थिती में सुधार ला देता है हमें अपना वर्तमान अतीत के सपनों को पूरा करने के साथ ही बविश की तयारों में भी खपाना होगा देश भविश के लिए आच्चे तयार होगा तभी आपके बच्चे सूखी जीवन बिता पाएगे आपके आथिरवात से नई सरकार बनने के बाद हमारी सरकार ने जो फैसले लिये वो भारत वाच्चों के भविश को मजबूत करेंगे सुरक्षित करेंगे साथ्यों देश के जनता ने जो जनादेश दिया था उसका सम्मान करते हुए सही दिशा में अनेक महत्वपून फैसले लिये गए है इस सरकार को सो दिन हो रहे हैं और इन सो दिनों में ही ऐसे ऐसे कार्य हुए है जो अभूत पूर्व भी है आइतिहासिक भी है जल जीवन मिशन की शुरुवात हो या फिर देश के हर किसान को किसान सम्मान निदी के दारे में लाने का फैसला हो हमारी मुस्लिम बेहन बेटियों को तीन तलाक के संकर से मुक्ति दलारे वाला कानून हो या बच्चों की सुर्प्सा से जुड़ा कानून हर छेत्र में बहुत तेजी से काम किया जा रहा है लेकिन सरकार के इन फैसलों और इन कारियों के बीच आपकी सेवा के बीच मैंने एक और संकल्प लिया है यह संकल्प है जादा से जादा लोगों को जादा से जादा अवसरों पर अपने दाईत्वों के प्रति सजग करने का एक भारतिय एक संकल्प लोगमानिय तिलक जी ने कहा था स्वराज मेरा जन्मसीद अधिकार है आजादी के पचत्तर साल होने वाले है हमारे लिए नया मंत्रा है सुराज्य हम देश वास्यों का कर्तव्य है एक भारतिय एक संकल्प के साथ मैं आप से प्रार्षना करूँगा अपना तय किया हुआ संकल्प एक तो आप संकल्प जरूर करें और जो संकल्प करें देश हित के लिए करें और संकल्प पूरा करने के विशे में कभी भी पीछे न हटे आप लोग मुंबई के हित में महरास्त तक हित में जो संकल्प लेना चाहें वो संकल्प ले सकते हैं वैसे एक सुझाओ मैं आपको अभी ही दे सकता हूँ आप मानेंगे क्या अवाय थोड़ी दीरी हो गई मानेंगे पक्का मानेंगे पूरा करेंगे अकेले भी करेंगे मिलकर के भी करेंगे साथ्यों बप्पा की विदाय के दोरान साथ्यों बप्पा के विदाय किये दोरान बहुत सारा प्लास्टिक और दुसरा बेश्ट हमारे समंदर में चला जाता है इस बार हमें कोशिश करनी है कि ऐसा सामान जो जल प्रदुशन बढ़ाता है उसको पानी में नहीं बहाएंगे इतना ही नहीं विशर्जन के बाद हम अपने अपने स्तर पर समंदर से मिठी, नदी, सही, पानी के दूसरे स्तरोतों को प्लास्टिक मुक्त करने में जुटेंगे आप ये काम करेंगे जड़ पीछे से आवाज आजाए करेंगे पक्का करेंगे मुझे पुरा विश्वाद है कि आपका यही उत्सा पूरे देश को प्लास्टिक मुक्त करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाएगा एक बार फिर आप सभी को विकास के तमाम प्रोदेश के लिए अनेक अनेक शुब कामनाएं बहुत बहुत बधाई उत्सव के समय तमाम व्यस्तताओं के भीज भी आप यहाँ पधारे इसके लिए मैं रदय से आपका अभार व्यक्त करता हूँ जये मुम्